मुझे लगता देर हुई है इन दोर में मैं तो 23 तारी की रात को मुखमंत्री बना तब से कारवाई लगातार जारी है हमने जिला प्रिसासन को भी बदलने का काम किया है अब सारी आवस्तक व्यवस्थाएं टेस्टिंग की, इलाज की, आईसोलेशन की, कॉरिंटाइन की सारी व्यवस्था हमने बनाई है और जो टेस्टिंग हम कर रहे हैं उसी से इतने पोजिटिब प्रिकरण सामने आए है पोजिटिब केस सामने आए है पोजिटिब अगर है तो पता चलना जरूरी है विश्वास से जल्दे हम रिस्थिती पर नियंत्रन करने। ऐसो लोग इंसान नहीं हैं, मानपता की दुस्मन हैं, डाक्टर पेरामेडिकल स्टाफ अपनी जान जोखिम में डालके जनता की जान बचाने निकले उन पर हमला किसी भी कीमत पर वरदास्थ नहीं होगा, सक्त कार राष्टी सुरक्षा कानून के अंतरगत भी कारवाई इन पर होगी, अपराध है यह, सक्त कारवाई होनी चाहिए, ऐसी परिस्थितियों में क्यों ऐसा आयोजन की हैं, मैं सभी भाई और बहनों से यह अपील करना चाहूंगा, यह महामारी मानपता को समाप्त करने पर उत उतारू है, इनसान को समाप्त करने पर उतारू है, इसे में कोई भेदभाव नहीं, जाती, पंत, वर्ग, सारे भेद भूल जाएं, हम सब मिलके इस महामारी के खिलाफ लड़ें, घरों में रहें, लागडाउन का पालन करें, सोशल डिस्टेंस बनाए रखें, प्रसासन को पूरा सहोग करें, आप सब के सहोग से हम लड़ेंगे, प्रदेश के बाहर जो हमारे मजदूर काम करने गए थे, उनमें से ठीकांस बापिस लोटाए है, जो बाहर के प्रदेशों में है, वहां के मुखमंतियों से चर्चा करके, उनके रहने, और भोजन की व्यवस्ता हमन आइसुलेशन में रखा है, उनका चेक अप हो रहा है, जर्च पढ़ने पर दवाई की व्यवस्ता की जा रही है, निसुल के रासन की व्यवस्ता हम कर रहे हैं, उनको कोई तकलिफ ना हो, ये कौसे समाए रहे हैं।